तो देखो यार, जब हम फ़ोन लेने जाते हैं तो हम यहाँ पर देखते हैं कि हमको क्या चीज़ चाहिए। कोई यहाँ पे प्रोसेसर देखता है, कोई कैमरा देखता है और कोई पता नहीं क्या क्या देखता है। कोई गेमिंग के हिसाब से लेता है, किसी को एमोलेड डिस्प्ले चाहिए होती है, किसी को यहाँ पे कैमरास में वीडियो स्टेबलाइजेशन चाहिए होती है। बट यहाँ पे oppo ने एक ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च किया है जिसके हिसाब से oppo का कहना है कि ये उनके लिए है जिनको नोमोफोबिया वाली बीमारी है। जी हाँ, नोमोफोबिया आपने कभी नाम सुना नहीं होगा और इसके बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा अभी ये क्या होता है। बट उससे पहले यहाँ पे डिस्कस करते हैं इस F23 5G के बारे में, इस फोन में क्या कुछ देखने को मिलता है। तो देखो, सबसे पहली चीज़ तो oppo यहाँ पे ज़्यादातर ऑफलाइन मार्केट के लिए यहाँ पे फ़ोन्स को लॉन्च करता है एंड स्पेशली एफ सीरीज जो आती है वो ऑफलाइन बायर्स के लिए ही आती है मोस्टली। एंड यहाँ पर ये टारगेट करते हैं उन कस्टमर्स को जो डिज़ाइन देखते हैं, डिसेंट कैमरास देखते हैं और यहाँ पर वो देखते हैं कि हमें अगर कोई दिक्कत आ जाती है तो यहाँ पे सर्विस सेंटर्स मिल जाएँ। एंड देखो, सबसे ज़्यादा मार्केट प्रेजेंस इनकी है। जब मार्केट प्रेजेंस ज़्यादा होती है ना ऑफलाइन बायर्स के लिए, वो ब्रांड अच्छा ही होता है, तो वो ये काफ़ी ज़्यादा बिकता है एफ सीरीज। पर एक चीज़ और भी है कि इनकी प्राइसिंग बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होती है। सो F23 5G को पच्चीस हज़ार में लॉन्च किया है एंड उसके अंदर क्या क्या देखने को मिल रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। बट प्राइसिंग एंड ऑफर सारे के सारे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूंगा, तो वो आप चेकआउट कर लेना। जैसे कि मैंने बोला नोमोफोबिया, एक चीज बोल देता हूँ, इस डिवाइस का सबसे बड़ा हाईलाइट पॉइंट बैटरी है एंड नोमोफोबिया भी इसी से जुड़ा हुआ है। बट स्टार्टिंग विद डिजाइन, जैसे कि प्रथा रहती है, ये फोन बहुत ज्यादा यूनिक देखने को मेरे को लगा एंड पीछे की साइड से जो गोल्डन कलर है ना, मेरे को पसंद आया। पीछे जो कैमरा मॉड्यूल है थोड़ा सा पिल शेप में काफी बड़ा है, इसके अंदर तीन कैमरा छुपे हुए हैं एंड साथ में लिखा हुआ है फोर्टी एक्स माइक्रोस्कोपिक कैमरा, यानी कि हम देख चुके हैं ना माइक्रो कैमरा आते हैं, वो जो रेशे भी दिखा देता है चद्दर के, वो वाला कैमरा देखने को मिल रहा है और एक दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है। बाकी एक सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा लगा हुआ है, मैं पिक्चर्स आपको जल्दी दिखाता हूँ। बीच में थोड़ा सा ग्लॉसी पार्ट है जहाँ पे इनोवेटिव एआई कैमरा लिखा है और बाकी का सारा यहाँ पे मैट फिनिश में मिल रहा है। ये प्लास्टिक के साथ आ रहा है, बट एक चीज कहूंगा देखने में सुंदर लग रहा है, काफी मस्त लग रहा है। आ, फ्रेम भी प्लास्टिक है, बट ओवरऑल इसकी इन हैंड फील मुझे डिसेंट लगी। अब जब ऑफलाइन मार्केट में जब लोग देखने जाएंगे ना तो सबसे पहले डिजाइन देखते हैं एंड उस हिसाब से मैं कहूंगा डेफिनेटली यहाँ पे मार्क्स लेगा। देखने में बहुत ज्यादा सुंदर है ये, स्पेशली मेरे को लगता है लड़कियों को बहुत पसंद आने वाला है ये वाला गोल्ड कलर। बट साथ ही में यहाँ पर अगर मैं बात करूँ डिजाइन की तो ओवरऑल पहली चीज तो कहना चाहूंगा oppo ने यहाँ पर पंच होल काफी छोटा रखा है एंड ऑल्सो जो बेजल्स है ना वो काफी कम है एलसीडी डिस्प्ले के हिसाब से। जहां इसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले नहीं देखने को मिल रही, यहाँ पर काफी बड़ी 6.7 इंचेस की डिस्प्ले है एंड यहाँ पर ना एक चीज कहूंगा एलसीडी के हिसाब से मुझे कलर्स काफी सही लगे, कंटेंट देखते हुए काफी नाइसली आ जाते हैं। बट हाँ, आपको आउटडोर में थोड़ी सी विजिबिलिटी कम लगेगी क्योंकि एलसीडी डिस्प्लेस में थोड़ी सी कम ही निकल कर आती है। बट एक चीज है कि यहाँ पे 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है which is very very smooth. बात करूं प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन 695 देखने को मिल रहा है। अब ये जो प्रोसेसर है बहुत ज़्यादा पावरफुल तो मैं नहीं कह सकता, इसको यही कहूंगा कि ये कैजुअल गेमिंग के लिए बना हुआ है। आप डिसेंट सी बीजीएमआई कर सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं बोलूंगा, बट जनरल टास्क आपके ठीक हो जाएंगे, काफ़ी डिसेंट से हो जाएंगे। सो ये चीज़ आप माइंड में रखिएगा। बाकी स्नैपड्रैगन 695 के बारे में सबको पता है, ज़्यादा एक्सप्लेन करने की नीड नहीं है। जितना मैंने इस फोन को यूज़ किया है काफ़ी स्मूथ लग रहा है, काफ़ी सही लग रहा है। बाकी इसके अंदर एट जी बी और टू फिफ्टी सिक्स जी बी का वेरिएंट देखने को मिलेगा आपको। फोन के अंदर मेरे को कोई मेजर बग देखने को नहीं मिल रहा। इसके अंदर कलर ओएस 13.1 चल रही है विद एंड्रॉइड 13। अब एक चीज बोलूंगा, ये ना अंडररेटेड है, कलर ओएस काफी ज्यादा मस्त लगी मेरे को यूआई। एंड मैंने पहले भी oppo के फोन्स यूज किए हैं और मेरे को कलर ओएस काफी सही लगता है। मैं हमेशा कहता हूँ अंडररेटेड है, काफी स्मूथ यूआई। बट एक ही चीज कहूंगा, इस फोन के अंदर ब्लॉटवेयर बहुत ज्यादा भर के दिया है। जैसे कि यहाँ पे आपको ब्लॉक ब्लास्ट की गेम्स मिल रही है, कैंडी क्रश भी देखने को मिल रही है, स्पॉटिफाई देखने को मिल रहा है, नेटफ्लिक्स देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी सारी ऐप्स हैं जोश वगैरह, तो शेयर चैट इनको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। और हाँ, hot games and hot apps की ऐप भी है यहाँ पे, उनको आप डिसेबल कर सकते हो। oppo ने एक बहुत अच्छी बात करी है यहाँ पर, मैंने कम ही फोन्स में देखा है इस बजट के अंदर, जो कि है यहाँ पे चार प्लस पाँच साल का यहाँ पे अपडेट्स का प्रॉमिस करना। चार साल के मेजर अपडेट आएंगे और पाँच साल की सिक्योरिटी अपडेट्स आएंगे। जिनको बहुत ज़्यादा यहाँ पे हैवी यहाँ पे स्पेक्स नहीं चाहिए होते, बट वो ये चाहते हैं कि उनको अपडेट्स आते रहे, सॉफ्टवेयर काफ़ी स्टेबल रहे, तो उसके लिए ये काफ़ी डिसेंट डील रहेगी। ना जैसे कि मैं आपको बता रहा था, पीछे तीन कैमरास हैं। देखो 64 मेगापिक्सल का कैमरा है, मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था, मैं उसको ही यहाँ पे यूज़ कर पाया हूँ। तो मैं आपको यहाँ पे थोड़ी सी पिक्चर्स दिखाता हूँ 64 मेगापिक्सल से जो मैंने खींची, प्लस यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का जो सेल्फी कैमरा है उसके साथ जो खींची। तो आपने पिक्चर्स देख ही ली, मेरे को कमेंट्स में बताना आपको कैमरा कैसा लगा। पिक्चर्स काफी डिसेंट लगी हैं, जैसे कि ऑफलाइन मार्केट में जाते हैं ना तो सबसे पहले कैमरा पूछते हैं, भाई फोटोज अच्छी आ जाएंगी, तो उस हिसाब से काफी सही फोटोज लगी जो कि इंस्टाग्राम के ऊपर यूज की जा सकती है। आगे देखो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आने का कोई मतलब ही नहीं है, एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, तो आपको साइड स्कैनर देखना होगा, यहाँ पे देखने को मिल जाता है थंब के ऊपर, और ये बहुत ज़्यादा फास्ट है, बहुत अच्छे से काम कर जाता है। बाकी ये oppo ने ना हमें एक और चीज़ बताई थी कि हमने काफ़ी सारे ड्यूरेबिलिटी टेस्ट किए हैं इसके साथ, तो ये चीज़ अच्छी बात है। अब चलो बात करते हैं हाईलाइट पॉइंट की। इसके अंदर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और 80 वॉट का चार्जर बंडल करके दिया जाता है। पहली बात तो 67 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट है इस फोन के अंदर, बट 80 वॉट का चार्जर इन्होंने बंडल कर दिया। oppo कहता है कि शायद आपके पास और भी कोई oppo का फोन हो सकता है जो कि 80 वॉट को सपोर्ट करता हो। ये नोमोफोबिया क्या चीज है और बैटरी हाईलाइट कैसे है? तो देखो नोमोफोबिया मतलब नो मोबाइल फोबिया, मेरे मैंने डिस्कवर किया, ये मेरे को भी है, मेरे को भी लगा रहता है कहीं मेरा मोबाइल मेरे से दूर ना हो जाए, और ये सबसे बड़ा कारण ये होता है जब फोन की बैटरी खत्म हो रही होती है। तो इस फोन में भी अगर बैटरी खत्म हो रही हुई तो हमें स्ट्रेस हो जाएगा ना, बट इसके साथ ऐसा कुछ है नहीं है। इन्होंने बैटरी को बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज किया है जिसकी वजह से बैटरी ज़्यादा चलेगी किसी आम मोबाइल के मुकाबले में।
प्लस यहाँ पे चार्जिंग को भी बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज किया गया है। वैसे आज के टाइम में सही में मोबाइल जो है वो लाइफ बन चुका है, इसके बिना तो भैया लाइफ अधूरी अधूरी लगती है, और अगर कहीं ये डिस्चार्ज हो जाए तो ऐसा लगेगा भाई काम कैसे होंगे सारे। प्लस इसमें चार्जिंग के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पे मेजर्स लिए गए हैं, जिसकी वजह से आपकी जो बैटरी है ना वो लंबे टाइम तक चल पाएगी। एक तो oppo क्लेम कर रहा है कि 1600 आपको बैटरी साइकिल्स मिल जाएंगे, जिसकी वजह से ऑलमोस्ट चार साल तक चल सकती है। और ना बैटरी हेल्थ इंजन डाला गया है, जिसकी वजह से ना आपकी चार्जिंग के कारण इसको कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा, इंटेलिजेंटली चार्ज होगा और मोबाइल में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पांच लेयर की प्रोटेक्शन डाली गई है चार्जिंग से फोन को बचाने के लिए, मतलब फास्ट चार्जिंग तो होगी बट फोन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी इसके अंदर ऑल डे का एआई पावर सेविंग मोड है एंड नाइट में जो हमारा स्टैंड बाई है वो सुपर मिल रहा है, और इसके अंदर आपको ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा ज़्यादा, जिसकी वजह से आपकी बैटरी और भी ज़्यादा लंबी चलेगी और अपने आप यहाँ अपना एक दिन से ज़्यादा बैटरी लाइफ तो बहुत मज़े से ले लोगे। सो कर कर आके यहाँ पे इस फोन को देखा जाए ना तो oppo ने इसको ऐड जो करी है वो करी है सबसे ज़्यादा बैटरी को लेकर। बट मैं एक चीज़ कहूँगा, इसका कैमरा भी डिसेंट है बट देखने में भी काफ़ी सुंदर है। एज पर ऑफलाइन मार्केट देखा जाए ना तो स्टैंडर्ड्स को मीट कर रहा है, बट जैसे मैंने कहा अग्रेसिव तो बहुत ज़्यादा नहीं है यहाँ पे प्राइस, पच्चीस हज़ार में देखने को मिलेगा। मुझे आप कमेंट्स में बता सकते हो ये फ़ोन आपको कैसा लगा, और मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए keep smiling and always take care guys, love you, bye bye.